So hello guys, आज की वीडियो में हम sex education के सीज़न थ्री के एपिसोड सिक्स को एक्सप्लेन करने जा रहे हैं। पिछले पांच एपिसोड्स का लिंक आपको कमेंट बॉक्स और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, सो पहले उसे चेकआउट कर लीजिए, फिर इस वीडियो को देखना। So without any further delay let's feel the intro.
Had no need to fight tonight, tonight.
Episode six की शुरुआत होती है और हमें लिली का बचपन दिखाया जाता है। यहाँ हम देख पाते हैं कि बचपन से ही उसे एलियंस और एलियंस की स्टोरी लिखने में इंटरेस्ट था और उसने बचपन में भी बहुत सारी स्टोरीज लिखी होती हैं, पर उसके टीचर और फ्रेंड्स उसे सपोर्ट नहीं करते और उसका मजाक उड़ाते हैं। और यहाँ हमें पता चलता है कि लिली ये सब अपनी मॉम से छुपा के करती थी, पर एक दिन उसकी मॉम को इसके बारे में पता चल जाता है और वो लिली को बोलती हैं कि वो इन सब चीज़ों में ना पड़े, एज गर्ल्स इन सब चीज़ों के बारे में बात नहीं करती। फिर सीन शिफ्ट होता है प्रेजेंट टाइमलाइन में, जहां हमें पता चलता है कि लिली की लिखी हुई एक स्टोरी किसने लीक कर दी है और न्यूज़पेपर वालों ने उसे अपने न्यूज़पेपर पर छाप दिया है। इसके अलावा मॉडल को फिर से एज ए सेक्स स्कूल के नाम से डिस्क्राइब किया गया था। इसके अलावा न्यूज़पेपर में ये भी लिखा हुआ था कि न्यू हेडमिस्ट्रेस जितनी भी कोशिश कर लें, सेक्स स्कूल कभी मॉडल नहीं बन सकता। फिर सीन शिफ्ट होता है ओला और ओटिस पर, जो अब एक दूसरे के साथ कंफर्टेबल फील कर रहे हैं। ऐसे थोड़ी देर बाद वो भाई बहन बनने वाले हैं। फिर सीन शिफ्ट होता है मीव पर, जहां मीव आइजैक को ट्रिप के बारे में बता रही होती है। वो सब कुछ बता तो देती है सिवाय ओटिस वाले पार्ट के कि उसकी उसके और ओटिस के बीच में क्या हुआ था। इतने में ही मीव को एक नया ईमेल आता है और उसे पता चलता है कि अमेरिका वाले यूनिवर्सिटी के टैलेंट प्रोग्राम में जिसमें उसने अप्लाई किया था उसमें उसका सिलेक्शन हो चुका है। और वो आइजैक को बताती है कि अब वो सिलेक्ट भी हो चुकी है और स्कूल उसे फंडिंग भी दे देगा। बीच में ही ओटिस का मैसेज आ जाता है। फिर मीव आइजैक को बिना कुछ बताए स्कूल के लिए निकल पड़ती है। यहाँ एमी की थेरेपी क्लासेस अभी भी चल रही होती हैं और वो ओटिस की मॉम को ट्रिप में हुई लड़ाई के बारे में बताती है। वो बताती है कि उसे लड़ाई में कोई भी इंटरेस्ट नहीं है, पर मीव उससे जानबूझ के लड़ाई करती है, जैसे कि उसने ओटिस से किया था। और ऐसे बोलते बोलते वो बता देती है कि कुछ समय पहले ओटिस ने अपने घर पर पार्टी रखी थी, जहां उसने शराब पी के मीव की बेइज्जती कर दी थी और उसके बाद से मीव और ओटिस बात नहीं कर रहे थे। फिर सीन शिफ्ट होता है स्कूल पर, जहां सभी बच्चों के बीच में लिली की छपी हुई स्टोरी के बारे में बात चल रही होती है और सभी बच्चे लिली को उसके स्टोरी के बारे में चिढ़ा रहे होते हैं। इसके बाद लिली बहुत ज़्यादा डिप्रेस्ड हो जाती है और वहां से बिना कुछ कहे चली जाती है। यहाँ ऑफिस में मिसेस होप से मिलने मेन ब्रांच का प्रिंसिपल आया होता है और वो उसे बताता है कि अगर उसने जल्दी कुछ नहीं किया तो इन्वेस्टर्स उन पे इन्वेस्ट नहीं करेंगे और मे भी आगे जाके स्कूल बंद हो जाएगा। पर यहाँ मिसेस होप उन्हें बताती हैं कि वो ऐसा कभी नहीं होने देगी और वो अब स्ट्रिक्टनेस लेवल को पूरा पीक पे ले जाएगी। इसके बाद वो प्रिंसिपल उन्हें स्कूल ट्रिप के कांड के बारे में बताता है।
जो असल में किया तो रहीम ने होता है, पर एज एडम ने बोला था कि ये सब उसने किया है और अभी सबको यही लग रहा होता है कि वो वाला कांड एडम ने ही किया है। और इसके बाद मिसेस होप से मिलने मीव आती है, जो कि उन्हें फंडिंग के बारे में पूछती है।
वो
उन्हें ये भी बताती है कि वो कंपटीशन में सिलेक्ट हो गई है। मिसेस होप ये सुन के बहुत खुश होती हैं, पर वो फंड के लिए मना कर देती है। एज वो बताती है कि स्कूल की हालत वैसे भी टाइट चल रही है, बहुत बदनामी भी हो रही है, इसलिए ऊपर से बोर्ड वालों ने फंडिंग के लिए मना कर दिया है और अब पैसे का जुगाड़ मीव को ही करना पड़ेगा।
और
वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि सिर्फ ऐसे 2.4 परसेंट ही लोग हैं जो वीडियो देखने के बाद सब्सक्राइब करते हैं और मैं इन 2.4 परसेंट में आने वाले लोगों को thank you बोलना चाहूँगा।
और
मैं आप सबको बताना चाहूँगा कि हम ये 2.4 परसेंट को 3 परसेंट भी बना सकते हैं अगर आप अभी ही सब्सक्राइब कर दें। और मैं आप सबको स्पेशल thanks बोलना चाहूँगा क्योंकि हर वीडियो में ज़्यादातर आप लोगों में से ही किसी का फर्स्ट कमेंट होता है, इसलिए मैं आपको स्पेशल thanks बोलना चाहूँगा और ऐसे ही मुझे सपोर्ट करें। Thank you. अब आते हैं एक्सप्लेनेशन की तरफ। यहाँ सीन शिफ्ट होता है मीव और ओटिस के ऊपर, जहाँ मीव ओटिस को बताती है कि वो कंपटीशन के लिए सिलेक्ट हो गई है पर उसके पास जाने के लिए पैसे नहीं हैं। पर यहाँ ओटिस उन सब बातों को साइड पर रख के अपनी बात बोलने लगता है और वो मीव को पिछले रात के बारे में पूछता है और उसका उसके बारे में जवाब मांगता है, जिसके जवाब में मीव बोलती है कि वह आइजैक को लाइक करती है और उसका आइजैक के साथ सब कुछ ठीक चल रहा है और उसे कल रात के बारे में सब कुछ भूल के मूव ऑन करना चाहिए।
क्या करूं इसका, क्या करूं, मार भी नहीं सकता।
फिर सीन शिफ्ट होता है असेंबली में, जहां स्कूल ट्रिप को लेके सभी बच्चे एडम का मजाक उड़ा रहे होते हैं और यहाँ मिसेस होप की एंट्री होती है, जो अपना डेली स्पीच देने के बाद कुछ बच्चों को स्टेज पे आने के लिए बोलती है, जिनमें शामिल होता है एडम, लिली और एक न्यू एडमिशन जो एक ट्रांसजेंडर है और उसका बॉयफ्रेंड जैक्सन है। और इन सबको इनके शेम बोर्ड्स पहनाए जाते हैं। अगर आपको लग रहा होगा कि इन सब की गलती क्या है तो मैं बता दूं, जो न्यू एडमिशन है वो ट्रांसजेंडर है और उसे पता नहीं है कि उसे बॉयज़ के कपड़े पहनने हैं या फिर गर्ल्स के। और लिली का तो आपको एपिसोड के स्टार्टिंग में पता ही चल गया होगा, उसकी लिखी हुई स्टोरी अब न्यूज़पेपर में है और सभी लोग मॉडल स्कूल का मजाक उड़ा रहे होते हैं। और एडम का तो आपको पिछले एपिसोड में पता ही चल गया होगा, वही पॉटी वाला सीन जो असल में रहीम ने किया होता है, पर एडम इल्ज़ाम अपने ऊपर ले लेता है। यहाँ मिसेस होप सभी बच्चों को बोलती हैं कि वो अपना अपना शेम बोर्ड सभी के सामने जोर से पढ़े, पर ये सब सभी बच्चे बैठ के देख रहे होते हैं। पर जब एडम की बारी आती है तो रहीम क्राउड में से खड़ा हो जाता है और वो बोलता है कि ये सब गलत है और उन्हें स्कूल में डराया जा रहा है, जिसके जवाब में मिसेस होप उसे सस्पेंड कर देती है। और ये सभी स्टूडेंट्स के लिए बहुत ज़्यादा शॉकिंग होता है, एज उन्होंने कभी भी इतनी स्ट्रिक्टनेस अपने स्कूल में नहीं देखी थी। इसके अलावा सभी के फ़ोन भी सीज कर लिए जाते हैं।
असेंबली के बाद मीव को आइजैक का कॉल आता है, जहां वो बताता है कि कैरावान में पुलिस आई हुई है और वो मीव के छोटी बहन एल्सी के बारे में पूछताछ कर रही है, जिसके बाद ओटिस मीव को लिफ्ट देता है एल्सी के न्यू पेरेंट्स के घर तक, जहां मीव के पहुंचने के बाद उसे पता चलता है
कि मीव की मॉम एल्सी को बाहर घुमाने ले गई थी, पर वो वापस नहीं आई और सबको लगता है कि वो किडनैप हो चुकी है।
यहाँ आइजैक ओटिस को पूछता है कि वो यहाँ क्या कर रहा है, जिसके जवाब में वो बोलता है कि वो यहाँ मीव की हेल्प करने आया है, पर यहाँ आइजैक ओटिस को अंदर नहीं जाने देता।
बड़ा बदतमीज लड़का।
बहुत कोशिश करने के बाद आखिरकार ओटिस अंदर आ ही जाता है, जहाँ केस की पूछताछ चल रही होती है, पर यहाँ मीव और आइजैक एक दूसरे को टोकने लगते हैं। यहाँ आइजैक और ओटिस के बीच में लड़ाई हो जाती है और यहाँ मीव आइजैक को बता देती है कि ओटिस और उसके बीच में स्कूल ट्रिप में क्या हुआ था, लेकिन इसके साथ वो ये भी बोलती है कि जो भी हुआ वो सब मीनिंगलेस था। और ये सब सुनने के बाद आइजैक मीव से गुस्सा हो जाता है और वहाँ से चला जाता है। एज आइजैक अब गुस्सा हो गया था तो मीव अब ओटिस के ऊपर गुस्सा हो जाती है और वो ओटिस को बोलती है कि वो क्लिनिक बंद करने के बाद बहुत ज़्यादा सेल्फिश हो गया है। एज उसने कहा था कि वो मीव की हेल्प करेगा, पर यहाँ आने के बाद वो सिर्फ अपनी लड़ाई सुलझा रहा था। फिर सीन शिफ्ट होता है वीव पर। यहाँ मिसेस होप उसे अपने ऑफिस में बुला के बहुत ज़्यादा डांटती है, एज वो पिकनिक की इंचार्ज थी और उसने मिसेस होप को बताया था कि पिकनिक अच्छी जा रही है और कुछ भी गड़बड़ नहीं है।
एज उसने मिसेस होप को झूठ बोला था,
उसे पनिशमेंट मिलती है कि उसे अच्छी यूनिवर्सिटी में जाने का मौका नहीं मिलेगा। ये सब सुनने के बाद वीव सठिया जाती है और अपनी और मिसेस होप की कन्वर्सेशन रिकॉर्ड करके सभी बच्चों के पास भेज देती है और वो बोलती है कि अगर सभी बच्चों को अपने हक के लिए लड़ना है तो उन्हें आगे आना पड़ेगा। फिर सीन शिफ्ट होता है ओटिस पर, जो गुस्से में अपनी मॉम को इधर उधर का बोल देता है। यहाँ एरिक अभी भी नाइजीरिया में होता है और यहाँ किसी को भी पता नहीं होता कि वो गे है, जिसके बाद
उसे एक कैमरामैन मिलता है वो दोनों अपने अपने पार्टनर्स के बारे में बात करते हैं
और वो भी एक गे होता है। और वो बाहर घूमने जाते हैं किसी क्लब में, जहां एरिक उसे किस कर लेता है।
और
एपिसोड 6 यहाँ पे एंड हो जाता है। एपिसोड 7 के एक्सप्लेनेशन के लिए लेफ्ट वाले वीडियो पे क्लिक करें। Thank you.